नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel Clean News MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। एमपी के हर जिले में स्थापित होगा साइबर थाना, हर थाने में होगी साइबर डेस्क। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने डिजिटल अरेस्ट और अन्य साइबर अपराधों के बढ़ते खतरे को लेकर लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि अगर किसी के साथ ऐसी किसी घटना होती है तो वो तुरंत पुलिस को सूचना दे। इसके साथ अब मध्य प्रदेश के हर जिले में साइबर थाना बनाया जाएगा और हर थाने में साइबर डेस्क स्थापित की जाएगी। आज किया जा रहा विजयपुर और बुदनी विधानसभा में उपचुनाव के लिए मतदान। आज मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले के विजयपुर विधानसभा क्षेत्र और सीहोर जिले के बुदनी विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव के लिए मतदान किए जा रहे हैं। इस मतदान प्रक्रिया में कुल पांच लाख इकतीस हजार छह सौ सोलह मतदाता अपने मताधिकार का उपयोग करने वाले हैं। इसके लिए मतदान की प्रक्रिया आज सुबह सात बजे से शुरू हुई, जो शाम छह बजे तक चलने वाली है। नए साल में इंदौर में बुजुर्गों को मिलेगा सीनियर सिटीजन कॉम्प्लेक्स। इंदौर शहर में बुजुर्गों के लिए इंदौर विकास प्राधिकरण के द्वारा पहली बार सीनियर सिटीजन कॉम्प्लेक्स का निर्माण कराया जा रहा है। नए साल में इस कॉम्प्लेक्स की सुविधा मिलेगी। यहां पर आधुनिक सुविधाएं जुटाई गई हैं। सेहत तंदुरुस्ती का ख्याल रखते हुए फिजियोथेरेपी सेंटर, योगा कक्ष, डॉक्टर रूम, जरूरी वस्तुओं की दुकानें बनाई गई। एमपी में जल्द एक और प्रशासनिक सर्जरी, प्रमुख सचिव, सचिव स्तर के अफसरों को मिलेगी नई जिम्मेदारी। मध्य प्रदेश में एक साथ छब्बीस अफसरों की तबादला सूची जारी की गई। नए मुख्य सचिव अनुराग जैन के पदभार ग्रहण के बाद पहली बार आईएएस अफसरों का तबादला हुआ। इस सूची में कई विभागों में अधिकारियों को अतिरिक्त प्रभार दिया गया। सोलह से बीस दिसंबर तक शीतकालीन सत्र। विधानसभा के शीतकालीन सत्र की घोषणा हो चुकी है। ये 16 दिसंबर से 20 दिसंबर तक चलना है। वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा अनुपूरक बजट पेश कर सकते हैं। दरअसल हर साल विधानसभा का बजट बढ़ता जा रहा है, लेकिन सत्र घटते जा रहे हैं। ऐसे में आम लोगों की समस्याओं पर सदन में चर्चा कम हो पाती है। केंद्र सरकार ने भोपाल आईसर को सौंपे पांच रिसर्च टारगेट। प्रदेश का पहला सौर ऊर्जा रिसर्च सेंटर भोपाल के भौरी में भारतीय विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान बनाएगा। इसके लिए आईसर को कैंपस में करीब तिरपन दशमलव पिछहत्तर एकड़ जमीन मुफ्त दी गई। यह रिसर्च सेंटर साढ़े पांच सौ करोड़ रुपए की लागत से स्थापित होगा। दिसंबर में कोल्ड वेव तेज ठंड, नवंबर अंत में बूंदाबांदी के आसार। नवंबर के दूसरे हफ्ते में मध्य प्रदेश के मौसम के दो रंग देखने को मिल रहे हैं। पचमढ़ी को छोड़कर कई जिलों में दिन के समय गर्मी और रात के समय हल्की सर्दी पड़ रही है। कहीं कहीं कोहरे धुंध के भी असर देखने को मिल रहे हैं। बंगाल की खाड़ी में सक्रिय चक्रवाती परिसंचरण तंत्र के कारण अगले तीन चार दिनों में मध्य प्रदेश में मौसम में तेजी से बदलाव होगा और तापमान में गिरावट के साथ ठिठुरन बढ़ेगी।
भारत भवन में सजेगी शास्त्रीय संगीत की सभा, जनजातीय संग्रहालय में देखें चित्र प्रदर्शनी। भोपाल शहर में कलात्मक, सांस्कृतिक, सामाजिक, खेल, धार्मिक आदि गतिविधियों का सिलसिला निरंतर चलता रहता है। बुधवार तेरह नवंबर को भी शहर में ऐसी अनेक गतिविधियों का आयोजन होने जा रहा है, जिनका आप आनंद उठा सकते हैं। इक्कीस गांव की जमीनों का होगा अधिग्रहण, दक्षिण पश्चिम बाईपास के लिए एक सौ चौवन करोड़ मिली। भोपाल में ट्रैफिक का दबाव कम करने के लिए दक्षिण पश्चिम ग्रीनफील्ड बाईपास का निर्माण जल्द शुरू होने वाला है। रिंग रोड की तर्ज पर बने इस बाईपास के लिए एक सौ चौवन करोड़ रुपए जिला प्रशासन को मिल गए हैं। इस माह से भू अर्जन की कार्रवाई शुरू हो जाएगी। रेलवे में सरकारी नौकरी पाने का सुनहरा मौका, सत्रह सौ इक्यानवे पर निकली है भर्ती। उत्तर पश्चिम रेलवे में अप्रेंटिस के विभिन्न पदों पर भर्तियां निकली। रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया 10 नवंबर 2024 को शुरू हुई और आवेदन करने की लास्ट डेट 10 दिसंबर 2024 है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।